नमस्कार किसान भाइयों, हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। हम फिर से लेकर आ गए हैं आपके लिए एक बेहतरीन टेक्नोलॉजी। हम जानते हैं कि आप ये मशीन यूट्यूब में काफ़ी बार देख चुके हैं और इसके बारे में काफ़ी सारा जानकारी आपको मिल चुका है, लेकिन हम इस वीडियो के अंत तक आपको कुछ ऐसी जानकारी देंगे जो कि आप नहीं जानते हैं। इसलिए आपसे अनुरोध है कि आप इस मशीन के बारे में पूरी जानकारी लें और लेकर जाएं। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस मशीन में बहुत सारे अटैचमेंट आपको दिखाया गया है। ये मशीन आपका बेसिकली खेती के कामों के लिए बहुत ही उपयोगी है। सब्जी की खेती हो गई, आपकी dhan ki kheti हो गई, कोई भी काम आप इस मशीन से कर सकते हैं। जैसे कि आप पकड़ लीजिए, एक एक काम मैं आपको बारी बारी से मैं बताता हूँ। इस मशीन से आप रोटर का काम कर सकते हैं, आलू निकालने का काम कर सकते हैं, मिट्टी उल्टाने का काम कर सकते हैं। इस मशीन से आप वाटर पंप का काम कर सकते हैं। इस मशीन से आप स्प्रे का काम कर सकते हैं। और अगर इस मशीन को अगर आपको कहीं पे बनाना हो, जैसे कि आप जानते हैं इस मशीन में सर्विस का एक बहुत बड़ा इशू आता है, तो हमारा आपसे अनुरोध है कि इस मशीन के सर्विस के लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस मशीन का बहुत सारे स्पेयर पार्ट्स आपके लोकल मार्केट में उपलब्ध हो जाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके मार्केट में आप लोग बहुत सारे वाटर पंप यूज़ किए हैं, तो जैसे कि W P K thirty and W P K forty का जो इंजन होता है उसका बहुत सारा स्पेयर पार्ट्स इस मशीन में लग जाता है। तो अगर कभी भी इस इंजन में कोई तकलीफ़ या प्रॉब्लम आती है, ख़राब होती है, तो आप आराम से अपने मार्केट में उस सब आ, मशीन का जो आ, स्पेयर पार्ट्स होता है उससे आप अपने मशीन से ठीक करा सकते हैं, किसी भी टेक्नीशियन से जो आपके लोकल मार्केट में मिलता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस मशीन में आपका ये dhan ki kheti के लिए मशीन अभी चल रही है। काफ़ी लोग ने भी इसको देखा और पसंद भी किया है। तो ये मशीन जो होती हैं, इसका जो पेट्रोल इंजन हो गया या डीजल इंजन हो गया, इसका तेल कंजप्शन भी बहुत ही कम है। इसका 500 सौ M L, five hundred M L and six hundred M L आपका घंटे का खाता है। कभी भी ये मशीन आप किसी से भी परचेज़ करें तो आपसे फर्स्ट रिक्वेस्ट है कि इस मशीन में जो पेट्रोल इंजन सेवन एच पी का होता है, उसका जो आप पेट्रोल होता है वो पंद्रह से बीस घंटे के अंदर में चेंज कर दें, जिससे आपकी मशीन की लाइफ बहुत ही अच्छी रहेगी। दूसरी, अगर आप डीजल इंजन यूज़ करते हैं नाइन एच पी या उससे कम का, तो आपसे अनुरोध है कि इस मशीन का भी आप मोबिल जो होता है वो तीस से पैंतीस घंटे के अंदर में चेंज कर दें। तो इससे क्या है, आपका इंजन बहुत ही बेहतर और काफ़ी दिनों तक आपका बिना कोई प्रॉब्लम के चलेगा। तीसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस मशीन में से आप जैसे कि बहुत सारा मल्टीपर्पज़ काम कर सकते हैं। तो इसमें मशीन लेने के टाइम में आपको क्या करते हैं, बहुत सारे डीलर आपको डायरेक्ट मशीन दे देते हैं, आप ले जाकर डायरेक्ट इस मशीन को फील्ड में चलाने लगते हो। तो मेरा आपसे ये अनुरोध है कि कभी भी ये मशीन ख़रीदें तो फर्स्ट इसमें Mobil and gear oil oil डाल के इस मशीन को कम से कम पाँच से छः घंटा बिना लोड दिए हुए स्टार्ट करके रख दें। पहला मोबिल चेंज करने के बाद ही इस मशीन को फील्ड में।